नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। लाखों भारतीय में अपने आप ठीक हो गया है covid-19. देश में covid-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं आईसीएमआर द्वारा जारी किए गए बीते दिन रिपोर्ट के अनुसार आईसीएमआर ने यह आशंका जताई है कि देश के विभिन्न कंटेनमेंट जोन और हॉटस्पॉट इलाके में एक तिहाई आबादी को संक्रमित हुई होगी और बाद में बिना किसी इलाज के वो ठीक भी हो गए होंगे। आईसीएमआर की यह रिपोर्ट जल्द ही केंद्र सरकार को भेज दी जाएगी। रिपोर्ट में मुंबई, पुणे, Delhi, अहमदाबाद और इंदौर जैसे शहरों का जिक्र है, जहाँ कहा गया है कि यहाँ संक्रमण की दर बहुत ज्यादा है। यहाँ अन्य हॉटस्पॉट की तुलना में सौ गुना ज्यादा तक संक्रमण की बात कही गई है। दस हॉटस्पॉट शहरों से सैंपल जुटाने और जांच करने के बाद आईसीएमआर ने यह रिपोर्ट बनाई है। वहीं covid-19 को लेकर यह सवाल आए दिन सुनने में मिल रहा है कि क्या यह संक्रमण विहीन लोगों से ज्यादा फैल रहा है, तो इसके जवाब में WHO का कहना है कि बिना लक्षण वाले मरीजों से संक्रमण फैलने का प्रभाव कम है। भारत चीन विवाद पर रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने दी अपनी प्रतिक्रिया। रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने बीते दिन कहा है कि चीन के साथ लंबे समय से चलते आ रहे सीमा विवाद पर भारत जल्द ही कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा, क्योंकि पूर्वी लद्दाख में सेनाओं के बीच जारी जद्दोजहद को लेकर के चीन और भारत की सेनाओं के बीच सकारात्मक बैठक हुई है। इतना ही नहीं, Rajnath Singh ने राहुल गांधी के उस बयान की भी निंदा की है जिसमें राहुल गांधी ने कहा था कि सरकार को मुद्दों को स्पष्ट करना चाहिए और देश को बताना चाहिए कि चीन के साथ सीमा पर क्या हो रहा है, जिस पर Rajnath Singh ने कहा कि छह जून को ही वार्ता काफी अच्छी साबित हुई है। भारत और चीन में वर्तमान संघर्ष सहित सीमा मुद्दों को सुलझाने के लिए वार्ता जारी रखने पर सहमति जताई गई है। मैं लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि देश का नेतृत्व मजबूत हाथों में है और हम किसी भी कीमत पर भारत के गौरव और स्वाभिमान से समझौता नहीं करेंगे। विपक्ष अपने काम पर ध्यान दे तो ज्यादा बेहतर होगा। डेढ़ सौ साल के बाद World Bank की रिपोर्ट के अनुसार मंदी आने की जताई गई संभावना। covid-19 की वजह से दुनिया की अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से बर्बाद हो चुकी है, जिस पर World Bank ने अपनी एक नई रिपोर्ट ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस में इसे लेकर चिंता जाहिर की है। World Bank के प्रेसिडेंट डेविड के अनुसार 1870 के बाद यह पहला मौका होगा जब covid-19 की वजह से वैश्विक अर्थव्यवस्था में मंदी आएगी, जिसके तहत वैश्विक अर्थव्यवस्था में 1870 के बाद अब तक कुल चौदह बार मंदी आने की बात कही गई है। रिपोर्ट के अनुसार यह मंदी इतने सालों के बाद अब दो हज़ार बीस में देखने को मिल सकती है, क्योंकि covid-19 की वजह से बंद हुई अर्थव्यवस्था के कारण प्रति व्यक्ति आय में तीन दशमलव छह फीसदी गिरावट होने की आशंका जताई गई है। इसके कारण इस साल करोड़ों लोग भीषण गर्मी में फंस सकते हैं। वहीं विश्व बैंक ने इस साल की अर्थव्यवस्था वैश्विक अर्थव्यवस्था में पाँच दशमलव दो फीसदी की गिरावट आने का अनुमान भी लगाया है। वुहान के अस्पतालों के सैटेलाइट इमेज से covid-19 के प्रसार से संबंधित कई जानकारियां आई सामने। दुनिया भर में covid-19 के संक्रमण की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई थी, जिसके बाद कई वैज्ञानिकों ने इस मुद्दे पर रिसर्च करना शुरू कर दिया था। चीन के शहर से covid-19 कब कैसे फैला, इसको लेकर एक और रिसर्च हाल ही में सामने आई है। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल ने हाल ही में किए गए अपने एक रिसर्च में दावा किया है कि चीन के वुहान शहर में covid-19 का प्रकोप काफी पहले ही शुरू हो गया था। कमर्शियल सैटेलाइट इमेज की मदद से रिसर्च को पूरा किया गया। रिपोर्ट के अनुसार हार्वर्ड मेडिकल स्कूल द्वारा कमर्शियल सैटेलाइट इमेजेस की मदद से कुछ तस्वीरें और वीडियो को शेयर किया गया है, जिसमें अस्पताल और मेडिकल सुविधा देने वाले इलाकों की तस्वीर पर ज्यादा ध्यान दिया गया है। अगस्त दो हज़ार उन्नीस की तस्वीरों में पाया गया है वुहान शहर के अस्पतालों में बाहर बड़ी संख्या में वाहन दिखाई दे रहे हैं, जो दो हज़ार अठारह के मुकाबले में काफी ज्यादा है। इसी को देखते हुए यह माना जा रहा है कि चीन covid-19 की शुरुआत बहुत पहले ही हो चुकी थी। हालांकि चीन ने साल दो हज़ार उन्नीस के दिसंबर महीने में इस बात का खुलासा किया था।
तब तक दुनिया के अन्य देशों में covid-19 अपनी पैठ बना चुका था। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट की तारीख की हुई घोषणा। सीबीएसई बोर्ड की दसवीं और बारहवीं के परिणाम को लेकर कई तरह की असमंजस की स्थिति दिखाई दे रही थी, क्योंकि covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण दसवीं और बारहवीं की कई परीक्षाओं का आयोजन नहीं संपन्न हो पाया था और यही कारण है कि इसके रिजल्ट में इतना समय लग रहा है। जिसके बाद अब सीबीएसई ने छात्रों को राहत देते हुए पंद्रह अगस्त तक रिजल्ट जारी करने की संभावना जताई है। सीबीएसई बोर्ड परीक्षा के रिजल्ट बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे। सीबीएसई स्कूल खोलने का फैसला अगस्त की स्थिति को ध्यान में रखकर लिया जाएगा। संभावना यही जताई जा रही है कि रिजल्ट जारी होने के बाद सितंबर महीने से स्कूल खोलने का फैसला जारी किया जाएगा, जिसकी जानकारी केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री Ramesh pokhriyal nishank ने दी है। उन्होंने कहा है कि हम आशा करते हैं कि सीबीएसई दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट पंद्रह अगस्त तक घोषित कर देगा। covid-19 से मुक्त हुआ Newzealand. covid-19 पूरी दुनिया में परेशानी का सबब बना हुआ है। कई ऐसे देश हैं जहां covid-19 सरकार के साथ साथ आम नागरिकों की परेशानी भी बढ़ा रखी है। वहीं इसी बीच Newzealand से एक राहत भरी खबर सामने आई है। दक्षिण प्रशांत में स्थित Newzealand ने खुद को हाल ही में covid-19 मुक्त घोषित कर दिया है। इतना ही नहीं, Newzealand covid-19 मुक्त घोषित करने वाला पहला देश बन गया है जहां पर अब तक कोई भी covid-19 संक्रमित व्यक्ति मौजूद नहीं है, जिसकी जानकारी Newzealand की प्रधानमंत्री जेसिंडा आर्डन ने दिया है। उन्होंने बताया कि जैसे ही उन्हें यह खबर मिली तो उन्होंने अपनी बेटी के साथ डांस करना शुरू कर दिया। इसके बाद बीते दिन एक संदेश में उन्होंने कहा कि हमें विश्वास है कि आखिरी मरीज के भी covid-19 स्वस्थ होने के बाद देश में संक्रमण खत्म हो गया है, क्योंकि Newzealand में संक्रमण का आखिरी मामला सत्रह दिन पहले आया था और फरवरी के अंतिम सप्ताह के बाद से अब सोमवार ऐसा दिन बन गया है जब देश में किसी भी संशोधित व्यक्ति का उपचार नहीं चल रहा है। प्रधानमंत्री ने एक संवाददाता सम्मेलन में बताया कि Newzealand ने पिछले सत्रह दिनों में चालीस हजार लोगों की जांच की है और पिछले बारह दिन में कोई अस्पताल नहीं पहुंचा है। वहीं आपको बता दें, Newzealand में सख्ती की वजह से सिर्फ पंद्रह सौ लोग ही covid-19 की चपेट में आए हैं। चीनी सामान को मात देने की तैयारी में स्वदेशी उत्पाद। देश में covid-19 के बढ़ते मामले के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आत्मनिर्भर भारत के निर्माण का संकल्प लिया था, जिसके तहत उन्होंने बीते दिन 20 लाख करोड़ का आर्थिक पैकेज भी जारी किया था, जिससे कि छोटे एवं लघु उद्योग को बढ़ावा मिल सके। वहीं इस क्रम में देश में विदेशी सामान की बिक्री पर धीरे धीरे लगाम लगाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है और उसकी जगह पर स्वदेशी निर्मित उत्पादों की बिक्री को बढ़ावा देने की तैयारी शुरू कर दी गई है। चीनी समारोह के बहिष्कार को लेकर confederation of all India traders ने भी दस जून को एक बड़ा अभियान शुरू किया, जिसमें चीनी सामान के बहिष्कार को लेकर सात करोड़ से ज्यादा छोटे खुदरा व्यापारियों को जोड़ा गया है, जो कि विदेश उत्पादों का मौजूदा स्टॉक खत्म होने के बाद नया इंपोर्ट नहीं करेंगे। इतना ही नहीं, confederation of all India traders ने चीन द्वारा उत्पादित तीन हजार सामानों की लिस्ट तैयार की है, जिसमें साबुन, टूथपेस्ट, होम अप्लायंस, खिलौने समेत कई सामान शामिल है। ज्ञात हो, कंपनी की तरफ से कहा गया है कि हमारा लक्ष्य है कि दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक डेढ़ लाख करोड़ रुपए के चीनी सामानों के आयात में लगभग खत्म कर दिया जाए। तेरह राज्यों में one nation one ration card लागू करने का जारी किया गया आदेश। एक राष्ट्र एक राशन कार्ड स्कीम को केंद्र सरकार ने अब लागू करना शुरू कर दिया है। केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान ने one nation one ration card योजना को मोदी सरकार की दूसरी पारी के महत्वपूर्ण उपलब्धि करार दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि दो हज़ार बीस के अगस्त महीने तक देश के तीन और राज्य उत्तराखंड, नागालैंड और मणिपुर में इस योजना को लागू कर दिया जाएगा। इसके साथ ही मार्च दो हज़ार इक्कीस तक देश के बाकी बचे तेरह राज्यों को भी इस योजना से जोड़ लिया जाएगा। वर्तमान समय में देश में बीस राज्य इस योजना में लागू किए गए हैं, जिसमें उड़ीसा, सिक्किम, मिजोरम, आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, तेलंगाना, त्रिपुरा, बिहार, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, दमन और दीव में यह योजना शुरू हो चुकी है। बिना लक्षण वाले मरीजों से covid-19 फैलने का प्रभाव है बहुत कम। उक्त दावा WHO की तरफ से किया गया है। दुनिया भर में covid-19 के बढ़ते मामले के बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा है कि लक्षण विहीन संक्रमितों से covid-19 फैलने के आसार बहुत ही कम है। WHO की एपिडेमियोलॉजिस्ट मारिया का कहना है, कई देशों में covid-19 की कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जारी की जा रही है। नए मामलों में आधे से ज्यादा लक्षण विहीन मिल रहे हैं, लेकिन इन संक्रमितों से संक्रमण दूसरे में फैलने के मामले बहुत ही रेयर है, जिसके बाद WHO के इस बयान पर पश्चिमी देश की तरफ से प्रतिक्रिया आने की उम्मीद जताई जा रही है। मजदूर के बेटे को मिला एक करोड़ का इनाम। बाबा जैक्सन के नाम से मशहूर जोधपुर के सूर्यनगरी का रहने वाला युवराज सिंह ने बंद के बीच एक करोड़ रुपए का इनाम जीता है। ई कॉमर्स कंपनी की ओर से आयोजित यूनिक स्टे एट होम प्रतियोगिता में बाबा जैक्सन ने यह कारनामा कर दिखाया है। इस कॉम्पिटिशन में हर हफ्ते दस लाख का इनाम देने की घोषणा की गई थी। वहीं मेगा विनर को एक करोड़ रुपए का इनाम दिया जा रहा था, जिसके बाद बाबा जैक्सन ने मेगा विनर बने हैं और एक करोड़ रुपए का इनाम जीता है। आपको बता दें, युवराज सिंह के पिता टाइल्स फिटिंग का काम करते हैं और अपने बेटे की इस उपलब्धि के बाद उनके पूरे परिवार में खुशी की लहर दौड़ रही है। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान उनकी बहन ने बताया कि एक समय था जब घर पर मोबाइल फोन भी नहीं था। कुछ समय पहले ही मोबाइल फोन आया है और उसके बाद बाबा ने अपना टिकटॉक अकाउंट बनाया है। उस अकाउंट पर दोनों भाई बहन फनी वीडियोज देखते हैं और उसे सीख कर अपना वीडियो अपलोड करते हैं। वीडियो में बाबा जैक्सन के डांस स्टेप को बहुत ज्यादा पसंद किया गया है और ढेर सारे लाइक्स भी मिले हैं। Sundar Pichai ने अमेरिका जाने के लिए खर्च किए थे अपने पिता के एक साल की सैलरी। भारतीय मूल के Sundar Pichai को पूरी दुनिया आज गूगल के सीईओ के नाम से जानती है। हाल ही में एक वर्चुअल ग्रेजुएशन सेरेमनी के दौरान Sundar Pichai ने स्टूडेंट्स को उम्मीद नहीं छोड़ने की नसीहत दी थी और अपने संघर्ष की कहानी बताई थी, जिसके बाद उन्होंने बताया कि टेक्नोलॉजी को लेकर बहुत सी चीजें हैं जो आपको हताश करती है और अधीर बनाती है। इस अधीरता को कभी खत्म नहीं होने देना चाहिए। इसे तकनीक दुनिया में अगली क्रांति लाएगी और आप उन चीजों को बनाएंगे जिसे मेरी जनरेशन के लोग सोच भी नहीं सकते हैं। क्लाइमेट चेंज को लेकर आप हमारी जनरेशन द्वारा उठाए गए कदम से हताश हो सकते हैं। अभी आप लगातार सजग रहे और इसकी मदद से ही आप उन्नति तक पहुंच सकते हैं। उन्होंने कहा कि सत्ताईस साल की उम्र में वह भारत छोड़कर अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ने गए थे, जहां पर उन्होंने अपने पिता की एक साल की कमाई के बराबर रकम टिकट पर खर्च किया था। अपने पुराने दिनों को याद करते हुए उन्होंने कहा कि अमेरिका बहुत महंगा देश है। यहाँ आने के लिए मुझे इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि मेरी दुनिया कैसे बदलने वाली है। मुझे वहां से यहाँ तक जिस एक चीज ने बढ़ने का हौसला दिया है वह मेरी किस्मत। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, One Nation One Ration Card से आपके अनुसार कमजोर तबके के लोगों को कितनी सहायता मिलेगी? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।